हम्हेलो फ्रेंड्स!.. आम बलगराम और यबीडियो हम बात करने बाले हैं डाक्टर ए पिजी अब्दूलकिल टेक्निकल उनिवस्सीटी गौालियर के बारे में हम इस बीडियो में देखने बादे यद्मिशन प्रॉसेजर के बारे में जानकारी देखने बाले हैं कि अभी युनिवर्सिटी में जीमैंस और एने टीए की काउंसलिंग ओपन थी लेकिन अब आपका जो काउंसलिंग सेडिल रिलीज हो गया है CUT काउंसलिंग के लिए तो जो बच्चे CUT के थ्रू एडमिशन लेना चाहते थी उनके लिए गुड निउस है काउंसलिंग सेडिल रिलीज हो गया है तो आप ओफिशिल वेबसाइट पर देख सकती है और हम देख रहे हैं काउंसलिंग सेडिल तो इसमें देखेंगे हम कब से आपके रिजिस्ट्रीशन स्टार्ट हो रहे हैं लास्ट डेट क्या है बिगने डेट क्या है और इसमें फीस कितनी आपको लगेगी और जो सीट अलॉट्मेंट है कब होगा तो यह सभी जानकारी के लिए वीडियो को अन तक जरू देखें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक तो आप देख पार हैंगे यह नोटिस जो रिलीज हुआ है युनिवर्सिटी के दुआरा उत्तर प्रदेश टेक्निकल एडमिशन काउंसलिंग दो हजर बाइस टेंटेटिव सैड्यूल फो एडमिशन बेस्ट ओन सीवीटी यूजी तो जो बच्चे सीवीटी यूजी के त्रू एडमिशन लेना चाहती थी उनके लिए एक काउंसलिंग सेड्यूल है तो देखें इस राउंड इवेंट्स स्टार्ड डेट एंड डेट तो यहां पर आपको रजिस्टेशन पैमेंट और फीस डॉकुमेंट अप्लोड तो यहां पर आपका जो स्टार्ड होगा र अक्टूबर आपकी लास्ट डेट होगी रेजिस्टेशन के और यहां पर फीस की बात करने तो दिस इस दा ओनली अपोचरिटी फॉर रेजिस्टेशन इन रेगुलर राउंड्स ऑफ काउंसलिंग रेजिस्टेशन नॉट अलाउड इन राउंड सेकेंड राउंड थर्ड इन राउंड फॉर तो इसमें बताया गया है कि आपको जो रेजिस्टेशन करवाना होगा काउंसलिंग के लिए फर्स्ट राउंड में ही करवाना होगा सेकेंड थर्ड या फॉर्थ राउंड में आप डिरेक्टली रेजिस्टेशन नहीं कर पाएंगी तो यहां पे आपक साथ अक्टूबर से 18 अक्टूबर के बीच में और यहाँ पर डॉकुमेंट वेरिफिकेशन रिस्पॉन्स टु क्वेरी यहाँ पर आपको सत्रा दस से उन्नीस के बीच आपका रिस्पॉन्स मिल जाएगा ओन-lain choice filling and locking की बात करें तो यहाँ पर आपकी online choice filling होगी 15 अक्टूबर से 20 अक्टूबर के बीच में आपको online choice filling and locking करनी होगी और first round की seat allotment की बात की जाए तो यहाँ पर आपको seat allotment होगी 21 अक्टूबर को आप seat allotment list देख पाएंगी कि कि किसको seat allot हुई किसको admission मिला है या नहीं मिला है तो यह आप देख पाएंगे 21 अक्टूबर को फिर आपको आगे जो further process है online, willingness, freeze or float तो यहाँ पे जिन बच्चों को seat allot हो जाएगी तो अगर वो admission लेना चाहेंगे तो यहाँ पे आपको freeze करना होगा और जो बच्चे admission नहीं लेना चाहती है जनको seat allot हो गई है और admission नहीं लेना चाहती है seat छोड़ना चाहती है तो float करेंगे तो यहाँ पे आपको करना होगा start date 22 से आप 25 तक freeze या float कर सकते हैं payment की बात करें जन बच्चों को अगर freeze किया है तो add यहाँ पे आपको fees भरनी होगा admission fees तो payment of seat confirmation seat confirmation के लिए यहाँ पे आपको fees submit करनी होगी तो fees कितनी आपको submit करनी होगी तो यहाँ पे general के लिए OBC के लिए 20,000 रुपे आपको fees submit करनी होगी seat confirmation के तोर पर और SCST के लिए बात करें तो यहाँ पर 12,000 फीश सम्मिट करनी होगी SCST के लिए और यह जो फीश है तो यह आप लोगों की tuition fees में add हो जाएगी जब आपका college start हो जाएगा लगना तो आपको आपकी tuition fees में add हो जाएगी तो यह आपको confirmation के लिए आपको fees आभी फिल करनी होगी सम्मिट करनी होगी तो यहाँ पर आप 22 अक्टूबर से 25 अक्टूबर के बीच में आपको fee submit करनी होगी फिर आपको जो इन बच्चों को second round में अगर जिनको first round में seat a lot नहीं होती तो वो second round में participate करेंगे तो यहाँ पर आप choice filling fresh choice filling करेंगे online choice filling and locking तो फिर से आपको choice filling करनी होगी तो यहाँ पर 15 अक्टूबर से या 20 अक्टूबर की बीचे में आपको choice filling आप कर सकते हैं तो यहाँ आपको seat allotment की बाद जिनको admission नहीं मिला जैसे कि बात करें payment तो आपने fee submit कर दी 20,000 और 12,000 अगर आप online withdraw refund तो यह आपको हमने बताए कि tuition fees में यह जोड़ जाएगी तो फिर आपको अगर first round में नहीं मिली seat तो online choice locking last option to change the choice the choice filled will also be treated for further round including internal sliding for lateral entry प्रियाप lateral entry के लिए आपको जो choice filling है वो करनी होगी 3 11 से 4 11 मतलब आप कर पाएंगी यहाँ 3 नवंबर से 3 चार नवंबर तक आपको choice करनी होगी यहाप online choice locking करनी होगी तो seat allotment कर होगा आपका पांच यानि कि आपका seat allotment candidate with first choice allotted will be auto freeze तो यहाँ आपको आपको पांच नवंबर को seat allotment हो लिस्ट आपको देखने को मिलेगी पैमेंट आप seat companies तो यहाँ पर आपको फीज सम्मिट करनी होगी lateral entry के लिए तो यहाँ पर online जो आपके फीज भरने होगी वह आपको 10,000 और 6,000 आपको यहाँ पर फीज से आपको साथ के बीच में आपको फीज सम्मिट करनी होगी तो ऐसे फर्दर राउट भी आप चलने वाले हैं तो आई होप आपको इंफोर्मेशन लगी होगी वीडियो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब करने ताकि आपको इंफोर्मेशन वीडियो मिलती रहे जो भी एड्मिशन से युनि एफ दें नेक्स वीडियो में